नमस्कार साथियों, मैं स्वागत करती हूँ आपका अपने channel wifi study with Nandini में। जैसा कि आप सबको पता है कि हमने क्लास इलेवेंथ की सीरीज स्टार्ट करी है, जिसमें हम चैप्टर नंबर सेवन कर रहे थे और चैप्टर नंबर सेवन बदलती हुई सांस्कृतिक परंपराएँ ये समाप्त हो गया है दो वीडियो के माध्यम से। आज इस तीसरे वीडियो के माध्यम से इस चैप्टर से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं उनके विषय में हम चर्चा करेंगे। तो आइए हम देखते हैं कि क्या है हमारे इस चैप्टर में। फर्स्ट क्वेश्चन है द लास्ट सपर चित्र। द लास्ट सपर चित्र बनाने वाले कलाकार का नाम क्या था? तो हमने पढ़ा था कि जो ये चित्र है इसको बनाया था लियोनार्डो दा विंची ने। किसने बनाया था? लियोनार्डो दा विंची ने। गुटनबर्ग द्वारा 1455 में सबसे पहले अपने छापे खाने में क्या छापा गया था? जो गुटनबर्ग द्वारा जो छापा खाना स्टार्ट किया गया था 1455 में जर्मनी में, उसमें सबसे पहले बाइबल की 150 प्रतियों को छापा गया था। मार्टिन लूथर द्वारा आरंभ किया गया कैथोलिक चर्च के विरुद्ध अभियान क्या कहलाया? यानी मार्टिन लूथर ने जो आरंभ आरंभ किया था कैथोलिक चर्च के विरुद्ध अभियान, उसे क्या कहा गया? तो हमने पढ़ा था कि उस अभियान को कहा गया था प्रोटेस्टेंट सुधारवाद। कोपरनिकस कोपरनिकस है ये। कोपरनिकस ने किस सत्य की घोषणा करी थी? यानी कोपरनिकस क्या जानते थे? तो देखो, उस समय जो है ईसाई मान्यताओं के अनुसार ये था कि पृथ्वी पर बहुत सारे पापी हैं, मनुष्य पापी है, उस उस भार की वजह से पृथ्वी स्थिर है। इस विचारधारा को झुठलाते हुए जो कोपरनिकस थे, उन्होंने कहा कि पृथ्वी समेत समेत सारे ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। ये एक खगोलवेत्ता थे। सोसाइटी ऑफ जीसस क्या थी? सोसाइटी ऑफ जीसस एक ऐसी संस्था थी जो कैथोलिक चर्च द्वारा आंतरिक सुधार के लिए बनाई गई थी। क्यों बनाई गई थी? देखो, ये हमने पढ़ लिया कि क्यों बनाई गई थी। साथ में ही आप ये भी जान लीजिए कि कैथोलिक चर्च के विरुद्ध बहुत सा, बहुत सारे विद्रोह होने लगे थे। लोग मार्टिन लूथर के विचारों से बहुत ज्यादा प्रभावित होने लगे थे। साथ ही जो शासक थे, राजा थे उस टाइम पीरियड के, वो भी प्रभावित हो रहे थे आम जनता के साथ साथ। तो ऐसी स्थिति में कैथोलिक चर्च ने अपने आंतरिक सुधार किए थे। द पाइटा नामक कृति किसके द्वारा बनाई गई है? दो, देखो द पाइटा क्या है? मूर्ति कला है, एक मूर्ति है, ठीक है, और जिसको हूबहू देखने पर ऐसा लगता है कि हूबहू उसी व्यक्ति की मूर्ति को बना दिया गया है, जिसमें द पाइटा में आप देखेंगे कि जो मेरी है उनकी गोद में ईसा मसीह को दिखाया गया है, है ना। तो इस तरीके से बिल्कुल जीवंत एक मूर्ति बनाई गई है। ये किसके द्वारा बनाई गई है? तो इसका उत्तर होगा ख।
विद्वान कसांद्रा फेदे, फेदेले कहाँ की निवासी थी, यानी कहाँ की रहने वाली थी? तो ये रह, देखो ये कौन थी, एक लेखिका थी, एक विद्वान थी, मानवतावाद की समर्थक थी और ये कहाँ की रहने वाली थी? तो ये वेनिस की रहने वाली थी। न्यू टेस्टामेंट क्या है? न्यू टेस्टामेंट बाइबल का वो भाग है जिसमें ईसा मसीह का जीवन चरित्र, उन, उनके धर्मोपदेश और उनके जो स्टार्टिंग के फॉलोअर्स थे उनके बारे में लिखा गया है। रेनेसा व्यक्ति शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता था? तो देखो जो वो जो टाइम पीरियड था आधुनिक काल यानी फिफ्टींथ सेंचुरी के बाद का जो टाइम पीरियड था उसमें रेनेसा व्यक्ति उन व्यक्तियों के लिए प्रयोग किया जाता था। ये शब्द उन व्यक्तियों के लिए प्रयोग किया जाता था जो बहुमुखी प्रतिभा के धनी होते थे, यानी जिनकी रुचि बहुत सारे विषयों में एक साथ थी। कैंटरबरी टेल्स क्या है? कैंटरबरी टेल्स एक ऐसी रचना है जो अंग्रेजी भाषा में लिखी गई है और इसके जो रचयिता है वो है जेफरी चौसर। फ्लोरेंस की प्रसिद्धि में किन दो लोगों का हाथ था? देखो हमने पढ़ा था कि जो इटली का फ्लो, फ्लोरेंस नगर है वो अपने कला और विज्ञान के क्षेत्र में विश्व प्रसिद्ध हो गया था। तो उसके पीछे कौन से दो विद्वान थे? तो उसके पीछे जो विद्वान थे वो थे दांते अलिघियरी और Giotto. The civilization of the Renaissance in Italy नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Regis Burckhardt, Dante Alighieri, Leonardo da Vinci. तो देखो ये जो the civilization of the Renaissance in Italy ये जो बुक है ये बर्कहार्ट के द्वारा लिखी गई थी। जब मंगोलों ने चीन के साथ रेशम मार्ग से व्यापार आरंभ किया तो पश्चिमी यूरोपीय देशों का व्यापार क्या रहा? बढ़ा बढ़ा, बंद हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हमने देखा था कि जैसे ही जब मंगोल मंगोल चीन के साथ रेशम मार्ग से व्यापार करने लगे थे तो जो पश्चिमी यूरोपीय देश का व्यापार था वो धीरे धीरे बढ़ गया। अमेरिका की खोज किसने की थी? तो क्रिस्टोफर कोलंबस ने की थी। यूरोप में सबसे पहले विश्वविद्यालय, ये विश्वविद्यालय किस देश में खुले थे? वो कौन कौन सा देश था जिसमें विश्वविद्यालय खुले थे? तो हमने पढ़ा था इटली। कसांद्रा फेदेली किस, किसकी शिक्षा की समर्थक थी? देखो मैंने पहले भी बताया था कि ये विद्वान थी, लेखिका थी, मानवतावाद की समर्थक थी और ये पहली ऐसी महिला विद्वान थी जो पादुआ विश्वविद्यालय में जिनको भाषण देने के लिए बुलाया जाता है। तो और इनका एक स्टेटमेंट भी हमने पढ़ा था कि ये चाहती थी कि स्त्रियाँ नए नए शिक्षा के क्षेत्र में नए नए अवसरों के अवसरों को खोजें और नए नई चीजों को सीखने के लिए तत्पर रहें। तो उत्तर नंबर ग हमारा सही होगा।
सन 1517 में एक युवा जर्मन भिक्षु मार्टिन लूथर ने किसके पक्ष में अभियान छेड़ा था? तो हमने पहले ही पढ़ा था। उत्तर क्या होगा इसका? Catholic church. विधि शास्त्र के अध्ययन का केंद्र कौन सा विश्वविद्यालय? ये विश्वविद्यालय है, विश्वविद्यालय बन गया था। तो हाँ देखो विधि शास्त्र जो है कहाँ पर पढ़ाया जा रहा था, यही पूछा जा रहा है कि कौन सा विश्वविद्यालय था जहाँ पर लॉ की पढ़ाई कराई जा रही थी। तो उत्तर होगा क, पादुआ और बोलोनिया। यूरोप में नए युग का जन्म कब हुआ? तो हमने देखा था कि अंधकार युग फोर्टीन सेंचुरी तक था। जब फोर्टीन सेंचुरी तक अंधकार युग जो है खत्म होता है तो उसके बाद रेनेसा नामक व्यक्ति आते हैं, यानी बहुमुखी प्रतिभा के व्यक्तियों, व्यक्ति आते हैं जो पूरी तरीके से समाज को बदलने की कोशिश करते हैं, लोगों के विचारों को प्रभावित करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे लोगों का जब जन्म होता है तो आधुनिक युग की जो शुरुआत होती है या नए युग की जो शुरुआत होती है वो फिफ्टींथ ऑफ सेंचुरी में होती है। अरबी भाषा में प्लेटो को क्या कहा जाता था? इसके पहले मैं बता दूँ कि प्लेटो और अरस्तु ये दोनों यूनानी विद्वान थे और इनके द्वारा जो लिखित हुई, लिखित पुस्तकें थीं वो अरबों के पास चली गई थी, यानी अरब उसके, अरबों के पास उनकी कुछ कृतियाँ सुरक्षित रखी हुई थी, ठीक है ना। तो अरब वासी इनको कुछ नामों से, अलग-अलग नामों से पुकारते थे, मतलब कि जो इनका ओरिजिनल नाम था वो नहीं पुकारते थे, दूसरे नामों से पुकारते थे। तो प्लेटो को अफलातून कहते थे और अरस्तु को अरिस्तोलन कहते थे, ठीक है। टॉलमी का अलम जेस्ट किस विषय से संबंधित है? तो मैं आपको बता दूँ कि टॉलमी एक भूगोलवेत्ता थे और इनकी जो ये बुक है अलम जेस्ट, ये खगोल शास्त्र से संबंधित बुक है। आयुर्विज्ञान विश्वकोश किसकी रचना है, यानी आयुर्विज्ञान विश्वकोश किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए आयुर्विज्ञान विश्वकोश अल राजी रेजिस्ट के द्वारा लिखी गई है, अल राजी रेजिस्ट के द्वारा लिखी गई है। किस दार्शनिक ने ज्ञान, फैलसुफ और धार्मिक विश्वासों के बीच के तनावों को दूर करने का प्रयास किया था? वो कौन सा दार्शनिक था जिन्होंने ज्ञान और जो धार्मिक विश्वास है उनके बीच के तनावों को दूर करने का प्रयास किया था? तो वो थे इब्न रुश्द। किस मूर्तिकार ने सजीव मूर्तियाँ बनाने की नई परंपरा कायम करी थी? मतलब ये एक ऐसे व्यक्ति थे जो सजीव मूर्तियाँ बनाते थे, मतलब जैसा है उसको एज इट इज वैसा ही बना देना देखकर, है ना। वो थे दोनातल्लो। कौन थे? दोनातल्लो। पादुआ विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय में आयुर्विज्ञान के प्राध्यापक कौन थे? यानी जो पादुआ विश्वविद्यालय था वहां पे जो आयुर्विज्ञान है उसकी उस उसके जो हेड थे, एचओडी थे, वो कौन थे? टॉलेमी, ऑन्ड्रेयस वेसेलियस, दोनातल्लो और अरस्तु। तो उत्तर नंबर ख, ऑन्ड्रेयस वेसेलियस।
शरीर विज्ञान, रेखा, गणित, भौतिकी और सौंदर्य की उत्कृष्ट भावना ने इताव, इतावली कला का कौन सा रूप विकसित किया था? तो देखो, जब इन सभी का विकास हुआ तो इनके साथ साथ में इता, जो इतावली कला का जो रूप विकसित हुआ उसको बोला गया यथार्थवाद। क्या बोला गया? यथार्थवाद, मतलब जैसा है वैसा ही बना देना। रोम साम्राज्यकालीन शैली का पुनरुत्थान क्या कहा गया? यानी जो रोम साम्राज्य कालीन कालीन जो शैली चल रही थी, जो आर्ट की शैली, कला की जो शैली चल रही थी, जब उसमें सुधार किया गया तो अब बाद में वो जाके क्या कहलाया? मानवतावादी शैली, यथार्थ शैली, शास्त्रीय शैली या कल्पना शैली? तो उत्तर नंबर ग, शास्त्रीय शैली कहलाया। फ्लोरेंस के भव्य गुंबद ड्यूमा की रचना किसने की थी? जो फ्लोरेंस का भव्य गुंबद था उसमें ड्यूमा गुंबद को ही ड्यूमा कहते हैं, तो उसकी रचना किसने करी थी? ऑन्ड्रियस वेसेलियस ने, फिलिप्पो ब्रुनेलेशी ने, इब्न रुश्द ने और अल राजी ने। तो उत्तर नंबर ख होगा, फिलिप्पो ब्रुनेलेशी ने किया था। पहले छापे खाने का आविष्कार किसने किया था? तो हमने पढ़ा था जोहानेस गुटनबर्ग ने जर्मनी में 1455 में किया था। लोरेंजो वल्ला की पुस्तक का क्या नाम था? एनाटॉमी नहीं, द मोशन नहीं, ऑन प्लेजर और कैंटरबरी टेल्स। तो उत्तर नंबर होगा ग, ऑन प्लेजर नामक पुस्तक लिखने वाले थे लोरेंजो वल्ला। व्यक्ति को उसके सारे किए गए पापों से छुटकारा दिला सकता था। क्या चीज छुटकारा दिला सकता था? मैंने आपको बताया था वीडियो में कि जो चर्च थी उसकी मान्यता थी कि अगर व्यक्ति एक दस्तावेज होता था, उसको खरीद, पाप स्वीकारोक्ति दस्तावेज होता था, जब वो खरीद लेता था तो उसके, उससे उसके सारे पाप दूर हो जाते थे। और आपको शायद याद होगा कि मैंने वीडियो में समझाया था कि जो ये जो बात है, ये जो बात है वो पादरियों द्वारा बताई गई थी आम जनता को। लेकिन जब छापे खाने का आविष्कार होता है, बाइबल की प्रतियां छपती हैं, जो सरल लैंग्वेज में या जो आम जनता है उसकी पहुंच तक जब बाइबल जाती है और लोग बाइबल को, ओरिजिनल बाइबल को पढ़ते हैं, तो वो देखते हैं कि उसमें तो कहीं पर भी ये बात नहीं लिखी हुई है, है ना। तो लोग इसी, इसीलिए चर्च का विरोध करने लगते हैं और मार्टिन लूथर के विचारों से प्रभावित होने लगते हैं। तो ये कहना था वहां जो कैथोलिक चर्च थी उनके पादरियों का। और हमारा आंसर होगा क, पाप स्वीकारोक्ति दस्तावेज। इग्नेशियस लोयाला के अनुयायी क्या कहलाए? बाइट, मुस्लिम, यहूदी, जेसुइट। क्या कहलाए थे? जेसुइट कहलाए थे। और ये जेसुइट वो फॉलोवर्स थे इग्नेशियस लोयाला के।
कॉस्मोग्राफिकल मिस्ट्री के रचयिता कौन थे? कॉस्मोग्राफिकल मिस्ट्री के रचयिता कौन थे? Andreas Vesalius, Johannes Kepler, Ibn Rushd al Razi नहीं। जो इसके रचयिता थे वो कौन थे? ख, जोहानेस कैपलर। गैलीलियो गैलीली कौन थे? तो ये भी एक खगोल शास्त्री थे। कौन? गैलीलियो गैलीली। वास्तविक ज्ञान के प्रसार के लिए लंदन में कौन सी संस्था गठित की गई थी? जो वास्तविक ज्ञान का प्रसार है उसके लिए लंदन में कौन सी संस्था गठित की गई थी? तो उसके लिए जो संस्था गठित की गई थी उसका नाम था रॉयल सोसाइटी। जो वास्तविक ज्ञान का प्रसार कर रहे थे, वास्तविक ज्ञान मतलब जो रियल नॉलेज है, जो रियल बात है, उसके बारे में प्रसार कर रहे थे। ऑन एनाटॉमी ग्रंथ किसकी रचना है? Andreas Vesalius, Johannes Kepler, Ibn Rushd al Razi. तो ये रचना किसकी है? ऑन्ड्रियस वेसेलियस की रचना है। पृथ्वी का पहला बेलनाकार मानचित्र किसने बनाया है? Andreas Vesalius, Gerhardus Mercator, Ibn Rushd al Razi Rhazes. तो देखो, पृथ्वी का जो पहला बेलनाकार मानचित्र है वो बनाया गया था गेरहार्ड्स मर्केटर के द्वारा। कस्तांतुनिया के बैजेंटाइन शासकों को किसने पराजित किया था? कस्तांतुनिया के जो बैजेंटाइन शासक थे उसको किसने प्र, प्र, जो पराजित किया था वो लोग कौन थे? ऑटोमन तुर्क, गेरहार्ड्स मर्केटर, इब्न रुश्द अल राजी। तो वो थे ऑटोमन तुर्क। किस देश के गणितज्ञों ने सूर्य का अध्ययन कर अक्षांश की गणना की है? यानी वो किस देश के गणितज्ञ हैं जिन्होंने सूर्य का अध्ययन करा और फिर अक्षांश की गणना करी? तो वो फ्रांस, पुर्तगाल, जर्मनी या इंग्लैंड। तो उत्तर होगा ख, पुर्तगाल। रूपचित्र यानी पोर्ट्रेट का जनक किसे कहा जाता है? तुर्क, गेरहार्ड्स, इब्न रुश्द, जोटो। किसे कहा जाता है? तो जोटो। जोटो एक ऐसे कलाकार थे जो पोर्ट्रेट या रूपचित्र के जनक कहे जाते थे और ये हूबहू वैसा ही बना देते थे जैसा ये देखते थे। इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको मेरे द्वारा प्रस्तुत किया गया जो कंटेंट है वो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो इसको दूर दूर तक शेयर करिए, लाइक करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे कि मेरे द्वारा प्रस्तुत किया गया जो भी कंटेंट है वो आपको टाइम टाइम पर मिलता रहे। यहाँ पर ये सोशल मीडिया की साइट्स हैं, इनके माध्यम से आप चैनल को विजिट कर सकते हैं। साथ में ही आपके जो भी क्वेश्चन है उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। टेलीग्राम लिंक दिया गया है जहाँ पर आप फ्री ऑफ कॉस्ट जाकर जो भी मटेरियल आपको पसंद है, पढ़ना है, नोट्स बनाने हैं, वहाँ से डाउनलोड करके अपने नोट्स बना सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.